यह से रविंदे जी नजर डाला कर मसाला कॉंप्लेक्स की और तो हम देख रहे हैं कि धनिया 8200 के आसपास कारोबार करता हुआ रहा है और जीरा भी एक बाद फिर से 15,000 की उपर निकला है और जो हल्दी है टर्मेरिक भी ठीक ठाक लेवल्स पर कारोबार कर रही है आपको क्य क्या लगता है क्या दिवाली तक या आने वाले कुछ दिनों तक यह तेजी जारी रहेगी या फिर उसके बाद भी यह तेजी और देखने को मिल पाएंगी तर्मरीक में तो सेलिंग के चांस बनते हैं क्योंकि एक्पेक्टेशन है कि इसमें प्रड़क्शन जो है वो काफी अच्छी होने की संबाबना है और उसी वज़े से में चांस लग रहे हैं कि दिवाली के बाद टर्मरीक प्राइज में एक सेलिंग जरूर विटनेस होगी हायर लेवल से लेकिन जीरा की बात करें तो जीरा में बैड बैदर की वज़े से सीरिया और टर्की में चो लिमिटे दनिया में फर्दर कॉंसालिडेशन पेज में ही यह रह सकती है कमोईटी 8000 से ब्यासी सो के लेवल अपसाइड में देखने को मिल सकते हैं लेकिन डाउनसाइड में आट अजार के उपर जब तक सस्टेंड करती है चांसे जी है कि रेंज को और मूवमेंट की देखने को भी जी